पिछले क्लास में आप हेडिंग डाले हुए थे value of kb for water, यही था ना? देखिए जो लोग हेडिंग नहीं डाले हैं हेडिंग डाल दीजिए। वैल्यू ऑफ kb यहाँ हम आपको ये बतला रहे हैं कि किसी भी विलायक के kb का मान आप कैसे निकालते हैं। kb का मान निकालना एक प्रैक्टिकल बात है, आप यहाँ बोर्ड पर उस चीज़ को नहीं निकाल सकते हैं। इसका निकालने का तरीका क्या होता है आप सिर्फ उसको समझिए। देखो, हम सबसे पहले एक बर्तन में पानी लेते हैं और पानी हम लेते हैं एक के जी, एक के जी water है ये। तो ये बताइए, यदि ये water है और प्योर water है तो इसका कुछ ना कुछ बॉइलिंग पॉइंट होगा ना। इसके बॉइलिंग पॉइंट को हम लोग क्या बोलेंगे? टी not be. और ये नॉर्मल बॉइलिंग पॉइंट कितना डिग्री सी होगा? 100 डिग्री सी। लैब में इस बात का पता आसानी से चल सकता है। शुद्ध पानी लीजिए, उबाल दीजिए, उबल जब रहा होगा तो उस समय थर्मामीटर उस पानी में डाल दीजिए, आपको बता देगा कि उसका टेम्परेचर कितना है, 100 डिग्री सी। तो आप ये समझे कि टी not be का मान हम लैब में कैसे निकाल सकते हैं। अब ये बात, अब कोई कहेगा कि सर हम मानवे नहीं करेंगे 100 डिग्री सी होता है, ऐसा भी तो हो सकता है ना। आप कहिएगा कि सर आप कह रहे हैं कि आप मान लीजिए कि 100 डिग्री सी होता है, आप कहिएगा कि नहीं हम नहीं मानेंगे। जब यहाँ पर आके बात रुक जाएगी तब आपको लैब करने की जरूरत होगी, यदि आपको हमारी बातों पर भरोसा ना हो तो। तो ये बात आपको लैब वाला बात है, ये आपको मानना पड़ेगा। अब आगे देखिए, अब इसमें हम क्या करते हैं, एक मोल यूरिया डाल देते हैं। इसमें एक मोल यूरिया डालें। अब बताइए, यदि ये इसमें एक मोल यूरिया डाल दिए तब तो ये सॉल्यूशन बन गया ना, तो ये अब तो ये प्योर लिक्विड नहीं रहा। अच्छा, इसमें जब हम एक मोल यूरिया डाल दिए तो इसका बॉइलिंग पॉइंट बढ़ गया होगा, घट गया होगा या सेम रहा होगा? बढ़ गया होगा, घट गया होगा, वेपर प्रेशर घट गया होगा और बॉइलिंग पॉइंट बढ़ गया होगा। तो ऐसी स्थिति में अब जो रिजल्टिंग चीज हमारे पास है वह सॉल्वेंट नहीं है, वह क्या है? सॉल्यूशन। और इस सेटअप को जिस जैसा हम कह रहे हैं, एक के जी water में यदि आप एक मोल यूरिया डाले हैं और इसको सॉल्यूशन बनाकर दोबारा फिर से बॉईल कीजिए और बॉईल करने के बाद आप थर्मामीटर डालिए सॉल्यूशन में, तो आपको बॉइलिंग पॉइंट मिलेगा एक सौ दशमलव पाँच दो डिग्री से।
बताइए ये बॉइलिंग पॉइंट किसका है, सॉल्यूशन का या प्योर सॉल्वेंट का? सॉल्यूशन का। तो इसको हम किस चीज़ से सूचित करेंगे? टीबी से। तो बताइए इसको हम टीबी कह दें? फिर मैं आपसे कहूँ या आप यदि क्वेश्चन कर देंगे सर टीबी एक सौ दशमलव पाँच दो कैसे हो गया, ये हमको समझ में नहीं आया, तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि ये दोनों डाटा एक्सपेरिमेंटल है और एक्सपेरिमेंटल परफेक्ट डाटा है, ये उल्टा पुल्टा डाटा नहीं लिखा हुआ है, ये एक्सपेरिमेंट में लाया गया डाटा है जो बुक में आपको लिखा हुआ मिलेगा वही हम आपको बता रहे हैं। अच्छा एक बात बताइए, बचपन से आप रटते आए हैं कि water का boiling point, normal boiling point hundred degree C होता है, क्या आपने कभी चेक किया? तो फिर बचपन से ये बात कैसे आप रटते आ रहे हैं? क्योंकि बुक में लिखा हुआ है, टीचर ने आपको बताया। ये तो एक लैब का काम है ना, प्रैक्टिकल करेंगे तब ना पता चलेगा कि सौ होता है कि डेढ़ सौ होता है। तो वही आपको यहाँ मानना पड़ेगा कि एक के जी water में यदि आप एक मोल यूरिया डालेंगे और उसके बाद उसका बॉइलिंग पॉइंट चेक करेंगे तो हर हाल में वो आपको कितना आएगा, एक सौ दशमलव पाँच दो डिग्री सेल्सियस। क्लियर है यहाँ तक? अब आगे की बात सुनिए। एक के जी water में आप एक मोल यूरिया डालें, हम चाहें तो इस सॉल्यूशन का मोललिटी ज्ञात कर सकते हैं। मोललिटी कैसे ज्ञात होगा बताइए? विलय का मोल ऊपर और विलायक का भार केजी में नीचे। तो ऐसी स्थिति में निकाल के बताइए कितना होना चाहिए, इसका मोललिटी कितना होना चाहिए? एक होगा। कैसे? मोल है एक और केजी है एक, यानी एक। आई बात समझ में? अच्छा अब आप ये बताइए कि जो सेटअप हम यहाँ तैयार किए हैं जल के लिए, क्या यही सेटअप किसी अन्य विलायक के लिए भी नहीं तैयार किया जा सकता है? जैसे मान लीजिए कि हम water नहीं लेकर यहाँ बेंजीन ले लेते, एक के जी बेंजीन ले लेते, तो सॉल्वेंट एक के जी हो गया। इसको हम बॉयल करते, थर्मामीटर डालते, उसमें उसका कितना बॉइलिंग पॉइंट आया नोट कर लेते लैब में। फिर क्या करते, उसमें एक मोल यूरिया डालते, तो बढ़िया से मिला देते, फिर उसको गर्म करते, फिर वो बॉयल होता, फिर लैब में हम थर्मामीटर डाल के चेक कर लेते कि अब वो कितना डिग्री सी पर बॉयल हो रहा है। उसका भी कुछ ना कुछ वैल्यू आता कि नहीं आता? तो आप टीबी और टी नॉट बी का मान प्रैक्टिकली निकाल सकते हैं या नहीं? तो ये निकल सकता है। अब देखिए, कल आप फॉर्मूला पढ़े थे TB minus T naught B बराबर के बी ना, याद है ये पढ़े थे? टीबी का मान आपको कितना आया? एक सौ दशमलव पाँच दो। टी नॉट बी का मान कितना आया? एक सौ बराबर के बी और एम का मान जो सेटअप आप तैयार किए उसमें मोललिटी एक है ना, तो यहाँ से इसको घटाइएगा तो जीरो पॉइंट फाइव टू आएगा। ये के बी का ही ना मान आया, के बी बराबर हो जाएगा जीरो पॉइंट फाइव टू और इसका यूनिट यदि आप लोगे तो ये आएगा आपको केल्विन के जी पर मोल। और यदि आप इसको डिग्री सेल्सियस में लोगे तो भी सेम आएगा, क्योंकि दो टेम्परेचर का डिफरेंस है, डिफरेंस में डिग्री सेल्सियस और केल्विन बराबर मान देगा तुमको।
और करके आप यहाँ लिख सकते हो 0.52 degree Celsius kg per mole. और ये वैल्यू हम किसके लिए निकालें? kb के लिए। किसके kb के लिए? जल के kb के लिए। तो अभी से एक बात अब आप ध्यान रखना, मैक्सिमम न्यूमेरिकल में kb का मान दिया हुआ रहता है। जब आपको क्वेश्चन बनाइएगा ना एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट का, मैक्सिमम न्यूमेरिकल में आपको kb का मान दिया हुआ रहेगा। लेकिन कुछ ऐसे भी न्यूमेरिकल्स रहते हैं जहां पर kb का मान दिया हुआ नहीं रहता है। तो आप एक चीज़ ध्यान देना क्वेश्चन में, जब आप क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो boiling elevation in boiling point का, और आपको kb के मान की ज़रूरत हो, यानी कांस्टेंट के मान की ज़रूरत हो, और कांस्टेंट का वैल्यू क्वेश्चन में लिखा हुआ नहीं हो, तो आप इस बात पर ध्यान दीजिएगा कहीं सॉल्वेंट water तो नहीं है, क्योंकि यदि सॉल्वेंट water है तो ज़रूरी नहीं है कि kb का मान आपको देगा ही। वो ये जान रहा है कि आप ये चैप्टर पढ़े हैं, water आपका मेन सॉल्वेंट है और water के बारे में आप इतना जानकारी रखते हैं, यानी kb का मान water के लिए अभी से आपको याद रखना है। कितना, ये डाटा खाली याद रखिए 0.52 बस। जैसे नॉर्मल बॉइलिंग पॉइंट पानी का याद रखते हैं 100 डिग्री से, वैसे ही kb का मान भी आपको याद रखना। क्लियर है ये? उतरिए तो। यहाँ मंडे पढ़ा के छुट्टी होगा। हाँ या नहीं कीजिए, पूछे इसलिए कि सोचे कब हो रहा है, थोड़ा जाने बाकी लोग क्या कर रहे हैं। बहुत मुंह खुल रहा है। लिखिए, जो काम आप करते हैं उस काम के प्रति आपका डेडिकेशन होना चाहिए। घर द्वार जाके कहाँ क्या हो, जहाँ है वहीं घर है। फटर फटर करेगी रे।
आपके भाई का क्या नाम है? सत्यम। पटना में भी कभी रहा है वो? हमारे साथ रहा है क्या कुछ दिन? ठीक है तो थोड़ा देखिए कल हम देखे थे तो हमको लगा कि दिन साथ में रहा है वो एक, हमको तो पहचानता होगा। हम किसी भी तरह से उसको जान रहे हैं लेकिन एग्जैक्ट समझ में नहीं आया चूँकि मैंने कहा हो गया, उतार लिए। ये वाला जो स्केच खोया था ना कुछ दिन पहले, ये स्केच गांव में था, हो सकता है जैकेट में रखे होंगे, यहाँ से डायरेक्ट गांव गए होंगे, वहीं ये देखने गया था। चट्टा सब एक से एक क्रिएटिविटी वाला लोग है यहाँ क्लास में। चलो इसको हटा दें। देखो अभी जितना बात हम तुमको बता रहे, सुनिएगा प्लीज शांत रहिए। अभी जितना बात हम आपको बता रहे हैं यह सब बात न्यूमेरिकल से रिलेटेड है। चीज़ों को यदि अच्छे से सीखोगे जवाब फटाफट दे पाओगे, चाहे क्वेश्चन IT advance level का ही क्यों ना हो। लेकिन यदि इन चीज़ों को समझ नहीं पाओगे ना तो कितना तुम भी, कितना भी नाक रगड़ के रह जाओ, क्वेश्चन का जवाब तुमको नहीं कर ही नहीं पाओगे। और जो भी चीज़ें हैं इसका कोई, यहाँ अभी जो हम बता रहे हैं ना, इसका कोई और छोर नहीं मिलेगा, जो पीछे पड़े हैं उसी को उठा उठा के कुछ से कुछ नया नया चीज़ हम तुमको बताते रहेंगे। और हाँ, इन चीज़ों की बोर्ड लेवल पर कम ज़रूरत है, ज़्यादा नहीं। एक क्वेश्चन है जो बोर्ड लेवल के लिए ज़रूरी है, बाद बाकी बात न्यूमेरिकल के लिए ज़रूरत है या उससे ऊपर के लेवल के लिए ज़रूरत है। देखिए दोनों चीज़। पिछले क्लास में आपको एक फॉर्मूला बताया गया था, T B minus T naught B बराबर kb गुना एम था ना यहाँ, इस एम के जगह पर ए गुना एक हज़ार बटे बी गुना मॉलिक्यूलर वेट लिए, तो हम यहाँ पर लिखते हैं ए गुना एक हज़ार बटे बी गुना ठीक है, ये वाला फॉर्मूला आपको बताया गया है। जरा बताइए कि इस फॉर्मूला को हम चाहें तो थोड़ा और बदल दें, टीबी को यहाँ रहने देते हैं, टी नॉट बी को उधर कर देते हैं तो प्लस में बदल जाएगा। ये जो जैसे है वैसे रहता है, जैसे टीबी बराबर kb into ए इंटू एक हज़ार बटे बी इंटू मॉलिक्यूलर वेट, और यहाँ प्लस क्या लिखना है, यदि water है सॉल्वेंट तो टी नॉट बी का मान तो फिक्स हो गया हंड्रेड डिग्री, हंड्रेड डिग्री से water के लिए तो हंड्रेड ही होता है। एक्चुअल में टी नॉट बी का मान कांस्टेंट होता है, लेकिन टी बी का मान कांस्टेंट नहीं होता है। अब देखिए कैसे, टी बी का मान कांस्टेंट इसलिए होता है क्योंकि ये प्योर लिक्विड का बॉइलिंग पॉइंट है, और प्योर लिक्विड का बॉइलिंग पॉइंट एक बार जो आ गया वही रहेगा। लेकिन जैसे जैसे चीनी मिलाते जाएंगे वैसे वैसे सॉल्यूशन का बॉइलिंग पॉइंट बढ़ता जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि सॉल्यूट मिलाने पर बॉइलिंग पॉइंट सॉल्यूशन का बदलता जाएगा, लेकिन प्योर सॉल्वेंट का तो एक बार जो आ गया वही रहेगा। तो टी नॉट बी जो है यह कांस्टेंट, kb क्या है, kb भी कांस्टेंट है, यह भी निश्चित मान है, यह भी बदलने वाला नहीं है। बचा कौन कौन चीज, तीन चीज। आप इस तीन चीज को बदल सकते हैं। आप बदल सकते हैं विलय के भार को, आप चाहें तो बढ़ा सकते हैं सॉल्यूशन में या घटा सकते हैं। आप बदल सकते हैं विलायक के भार को, इसको भी आप चाहें तो बढ़ा सकते हैं या घटा सकते हैं। आप बदल सकते हैं मॉलिक्यूलर वेट को। कैसे मॉलिक्यूलर वेट बदलिएगा, चीनी डालिएगा तो मॉलिक्यूलर वेट तीन सौ बयालीस होगा, ग्लूकोज डाल दीजिए तो एक सौ अस्सी हो जाएगा। सॉल्यूट ही बदल देंगे तो फॉर्मूला बदल जाएगा, और फॉर्मूला फॉर्मूला बदल जाएगा तो मॉलिक्यूलर वेट भी बदल जाएगा। बात समझ में आ रही है? जैसे पिछले केस में हम एक मोल चीनी डाले थे, सॉरी एक मोल यूरिया डाले थे, इस बार कह रहे हैं कि एक मोल चीनी डाल देंगे, फिर कह रहे हैं कि हम एक मोल ग्लूकोज डाल देंगे, क्या फ़र्क पड़ता है? डालेंगे कोई भी एक ही मोल, तो पार्टिकल्स तो हमेशा six point zero two two into ten to the power twenty three ही रहेगा। लेकिन बताइए मॉलिक्यूलर वेट पर असर पड़ेगा कि नहीं? तो मॉलिक्यूलर वेट पर असर पड़ेगा। अब इस चीज़ को हम ध्यान में रखकर कुछ बात को समझते हैं। आप देखिए, मान लीजिए कि टी नॉट बी और kb कांस्टेंट है, इस तीन चीज में बी और एम भी कांस्टेंट कर दिया जाए। बी और एम भी कांस्टेंट कर दिए मतलब चार पांच गो बर्तन ले लेते हैं जिसमें समान मात्रा में विलायक भर लेते हैं, यानी विलायक का भार हर जगह समान।
सॉल्यूट हर बार हम चीनी डालेंगे तो हर बार मॉलिक्यूलर वेट भी समान आया ना। हम इसमें पानी भरे हैं, सबके लिए टी नोट बी का मान सौ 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 सौ, सबके लिए कांस्टेंट। पानी के लिए kb का मान जीरो पॉइंट फाइव टू होता है, सबके लिए बराबर। बताइए ये कांस्टेंट हो गया, इसको हम कांस्टेंट कर दिए हैं इस सिचुएशन में, इसको कांस्टेंट कर दिए, ये कांस्टेंट है। हम चेंज किसको करेंगे? ए को। ए को हम बदलने वाले हैं। ए को बदलने का मतलब समझिए, इसमें हम एक मोल डाल दिए चीनी, इसमें दो मोल डाल दिए चीनी, इसमें तीन मोल डाल दिए चीनी। मोल की बात छोड़िए, ये तो ग्राम में है ना, भार है ना, तो हम भार में बात करते हैं। इसमें मान लो हम दस ग्राम चीनी डाल दिए, इसमें बीस ग्राम, इसमें तीस ग्राम, इसमें चालीस ग्राम, उसमें पचास ग्राम। हम लगातार ए के मान को क्या कर रहे हैं, बदल रहे हैं। अब बताइए, यदि इसमें विलय का भार लगातार बदलता रहेगा, यानी इसमें इस इक्वेशन में लगातार ए का मान बदलता रहेगा और लगातार ए का मान बदलता रहेगा, तो ये कांस्टेंट है, ये कांस्टेंट है, ये कांस्टेंट है, ये कांस्टेंट है, तो इसके बदलने का सीधा असर किस पर पड़ेगा? टीबी पर पड़ेगा। टीबी क्या है? सॉल्यूशन, सॉल्यूशन का बॉइलिंग पॉइंट। तो आपको ऐसा नहीं लगता है कि ए यदि बढ़ेगा तो टीबी बढ़ेगा और ए यदि घटेगा तो टीबी घटेगा, क्योंकि ए बट्टा के ऊपर है ना। आप इस वैल्यू को बढ़ाएंगे तो ओवरऑल वैल्यू बढ़ता चला जाएगा ना। इसका मतलब है कि ये जो टीबी होता है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके? ए के, बशर्ते कि बाकी चीज़ों को स्थिर कर दिया जाए तो। क्लियर है ये? अब मान लीजिए कि हम ए को भी स्थिर कर दें, यानी सब में हम दस दस ग्राम चीनी डालेंगे। इस बार हम बी के मान को बदलते हैं। एक बार कभी मान लो एक के जी पानी ले लिए, कभी दो के जी पानी ले लिए, कभी तीन के जी पानी ले लिए, यानी विलायक के भार को हम अलग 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 विलयन में अलग अलग कर रहे हैं। तो ऐसी स्थिति में थोड़ा देखिएगा, बी का मान यदि बढ़ेगा और बाकी सब, सॉरी, बी का मान यदि बदलेगा और बाकी चीज यदि कांस्टेंट रहेगा तो उसका सीधा असर किस पर पड़ेगा? टीबी पर। अब कैसे असर पड़ेगा इसको देखिए, ये बी नीचे है ना, इस वैल्यू को जितना बड़ा कीजिएगा ये वैल्यू उतना छोटा होगा। ये गुना किया हुआ है तो पूरा ओवरऑल वैल्यू छोटा हो जाएगा। इसका मतलब बी का मान बढ़ेगा तो टीबी का मान घटेगा। इसका मतलब ऐसा नहीं लगता है कि ये उल्टा संबंध हो गया। तो ऐसी स्थिति में यहाँ पर हम दूसरा बात कर सकते हैं कि टीवी जो होता है ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है किसके? नहीं नहीं, वन बाय एम कैसे बोल रहे हैं हम? यदि टीवी कह दिए इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है एम के तो कहिए एम के, और यदि आप कह रहे हैं कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है तब वन बाय एम कहिए। ये बात समझ में? ओ सॉरी सॉरी सॉरी, बी होगा, बी होगा, हाँ बी होगा।
ठीक है। और एम के साथ भी तो वही रिलेशन है। मान लीजिए कि हम ए और बी दोनों को कांस्टेंट कर दें, यानी हम 10-10 ग्राम चीनी सब में डालें और सब में एक एक के जी सॉल्वेंट ले लें, तो ए का मान स्थिर हो गया, बी का मान भी स्थिर हो गया, टी नॉट बी और kb का मान ऑलरेडी पहले से ही स्थिर है। इस बार हम किसको बदलने वाले हैं? एम को। मान लीजिए किसी में हम 10 ग्राम चीनी मिला दिए, किसी में 10 ग्राम ग्लूकोज मिला दिए, किसी में 10 ग्राम यूरिया डाल दिए, हर बार मॉलिक्यूलर वेट क्या हो रहा है? चेंज हो रहा है, लेकिन बाकी चीज़ कांस्टेंट है। इस पर ध्यान दीजिए। तो बताइए मॉलिक्यूलर वेट के बढ़ने से टीबी घट जाएगा कि नहीं? टीबी घटेगा निश्चित रूप से। इसका मतलब ये हुआ कि सब में तुम एक केजी पानी ले लो, सब में तुम 10 ग्राम, हर 10 ही ग्राम डालो, एक में चीनी, एक में यूरिया, एक में ग्लूकोज डालो, तुम पाओगे कि जो रिजल्टिंग सॉल्यूशन बना उस सब का क्वथनांक अलग अलग आ रहा है। क्यों अलग अलग आ रहा है? जब सारा सिचुएशन सेम है तो अलग अलग आने के पीछे जिम्मेदार कौन है? सॉल्यूट का मॉलिक्यूलर वेट। जिसका मॉलिक्यूलर वेट सबसे ज़्यादा उसका बॉइलिंग पॉइंट सबसे कम, और जिसका मॉलिक्यूलर वेट सबसे कम उसका बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज़्यादा। तो बताइए ये इक्वेशन बहुत सारा बात ना समझाना शुरू कर दिया। तो ऐसी स्थिति में हम यहाँ पर जो तीसरा बात लिख सकते हैं वो लिख सकते हैं TB is inversely proportional to M. ये बात बता रहा है कि एम बढ़ेगा तो टीबी घटेगा, एम घटेगा तो टीबी बढ़ेगा। ये बता रहा है बी घटेगा तो टीबी घटेगा, बी बढ़ेगा तो टीबी घटेगा। ये बता रहा है ए बढ़ेगा तो टीबी बढ़ेगा, ए घटेगा तो टीबी घटेगा। ये सीधा संबंध है, बढ़ने से बढ़ेगा, घटने से घटेगा। ये उल्टा संबंध है, बढ़ने से घटेगा, घटने से बढ़ेगा। आई बात समझ में? अब इस थ्योरी का क्या फायदा है, आप किस तरह के न्यूमेरिकल को सॉल्व करते हैं, और हंड्रेड परसेंट हम आपको लिख के देते हैं, नोट कर लेना। आज कभी जब एग्जाम होगा ना तुम्हारा एनुअल तो तुमसे बात कर लेना आके। इस थ्योरी से एक क्वेश्चन रहेगा ही रहेगा, चाहे जैसे रहे। कौन चीज? एक क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव रहेगा, नहीं एक के थ्योरी से पांच गो पूछ दे। कथा देखो ना, गोलगप्पा खा के आई है भोरे सुबह। सॉरी इसको नहीं, हम बहुत लोगों को देख रहे हैं। हम कल निकल रहे थे, देखे को गोलगप्पा का पूरा स्टॉल खाली है, वहां पर कुछ बैग वाले लोग खड़े थे, तो लगा कि हम लोग के स्टूडेंट ही होंगे। देखिए एकदम ताबड़तोड़ पंद्रहमा सोलहमा देते जा रहे हैं, देते जा रहे हैं। हाँ, आप लोग का क्रांतिकारी भोजन होता है। सुबह का छः सात बज रहा है, यहाँ से जाएंगे दस गो खा के तब जाएंगे, नाश्ता करके निकलते हैं, तब बेहोश हो के गिरेगी गर्मी के टाइम। तुम तो देखबे नहीं करो, यहाँ बोले कि बेहोश होके गिरेगी, ऐसे करके देख रही है, ऐसे करके।
अरे तुमको पता चला पी नोट बड़ा का होता है पी एस से? ए पता चला? नहीं पता चला अभी भी। मान लो, मान के चलेगा तो समझा दो, समझा, समझा देगी वो, समझा रे, ए समझा देगी, तुम समझ लेना, दिक्कत होगा तो बताना, उसको भी पीटेंगे तुमको समझा देंगे। हटाएं इसको। अब इस पर एक क्वेश्चन देखिए करवा रहे हैं, क्वेश्चन को देखिए, लिखेंगे। सैटरडे यानी कल तक आपका न्यूमेरिकल का क्लास होगा। संडे को याद होगा कुछ क्वेश्चन न्यूमेरिकल का छूटा हुआ है ना, वो न्यूमेरिकल का क्लास होगा। क्लास हाँ ऑफलाइन ऑनलाइन लाइव मोड में रहेगा, तो जो लोग घर चले जाएंगे कोई टेंशन नहीं है, कर लीजिएगा। संडे पढ़ा के तब छुट्टी देंगे, और ये सच बता रहे हैं, संडे पढ़ाई होगा। और संडे को घंटा दो घंटा डेढ़ घंटा जितना टाइम लगेगा सारा न्यूमेरिकल डिस्कस करके उसके बाद ही छोड़ेंगे, समझा क्या? हाँ क्लास लाइव रहेगा पब्लिक मोड में, कोई दिक्कत आपको नहीं हो। हाँ हाँ हाँ, दूसरा क्लास मतलब दूसरे जगह फिजिक्स मैथ्स ये रहेगा तब आप वहाँ जानिए, वो यदि आपको देखने दे देंगे तो, या आप, आप इतने बड़े कलाकार हैं कि फिजिक्स के साथ साथ chemistry को संभाल लीजिएगा, एक जगह ऑफलाइन मोड में और एक जगह ऑनलाइन मोड में, हमको कोई परेशानी नहीं है, कर लीजिएगा क्या? हम जानवे नहीं करते थे इतने टैलेंटेड टैलेंटेड लोग हमारे क्लास में बैठते हैं भाई। देखिए तो इधर, चलिए इधर, इधर वापस देखिए, क्वेश्चन देखिए क्या लिखिए तो, which of the following solution लिखेंगे निम्न में से, निम्न में से किस विलयन का क्वथनांक सबसे अधिक होगा?
Option number A five percent weight by weight glucose solution, option number B five percent weight by weight sugar solution. Glucose solution मतलब ग्लूकोज का विलयन, शुगर सॉल्यूशन का मतलब चीनी का विलयन। Option number C five percent weight by weight urea solution. Solvent का चर्चा नहीं हो तो समझ लेंगे क्या water है solvent. D all have boiling point, मतलब सबका समान क्वथनांक। आंसर क्या होगा बताइए तो? डी होगा कि डी होगा? पक्का रे? पहले ये बताओ कि five percent weight by भी five percent weight by weight का मतलब क्या होता है? Five percent weight by weight का मतलब होता है एक सौ ग्राम विलयन में पाँच ग्राम विलय उपस्थित है। अच्छा ये बताइए, एक सौ ग्राम विलयन में ना पाँच ग्राम विलय उपस्थित है, विलय का भार तो पंचानवे ग्राम होगा, कैसे? विलयन का भार सौ ग्राम, उसमें पाँच ग्राम घटा लीजिए तो पंचानवे ग्राम होगा विलायक, यानी बी का मान कितना? पंचानवे, ए का मान कितना? पाँच। तो बताइए सब में five percent weight by weight है तो सब में पाँच ग्राम और पंचानवे ग्राम का कॉम्बिनेशन बन गया। सॉल्वेंट हर जगह water है। क्या ऐसा है जो बदल रहा है? मॉलिक्यूलर वेट। ग्लूकोज का फॉर्मूला तुमको पता है क्या होता है? जल्दी बताओ। ग्लूकोज होता है सी सिक्स एच बारह और इसका मॉलिक्यूलर वेट होता है एक सौ अस्सी। शुगर होता है सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह, मॉलिक्यूलर वेट होता है तीन सौ बयालीस। और यूरिया होता है N H two E O N H two और इसका मॉलिक्यूलर वेट जो होगा साठ होगा। मॉलिक्यूलर वेट हम बता रहे हैं। बताइए सबसे क्वेश्चन क्या पूछा है, निम्न में से किस विलयन का क्वथनांक सबसे अधिक होगा? तो निम्न में से मॉलिक्यूलर वेट सबसे कम तो क्वथनांक सबसे अधिक। मॉलिक्यूलर वेट सबसे कम किसका है? यूरिया का। इसका सही आंसर क्या होगा? साठ ये सी वाला। अच्छा इसी में आपसे ये भी तो पूछ सकता था कि निम्न में से किस विलयन का क्वथनांक सबसे कम होगा, तब क्या जवाब होता? तब इसका जवाब होगा बी, क्योंकि बी शुगर का 342 ना हो गया है। इस तरह का क्वेश्चन पूछेगा ही पूछेगा। सत्तर क्वेश्चन पूछता है, क्वेश्चन ही नहीं बचता है उसको पूछ टाइप का पूछता है, हर साल पूछता है। छोड़िए ना, अगला साल क्या पूछेगा नहीं पूछेगा वो तो बाद की बात है। अब जाके देखिए क्वेश्चन साल वाला, देखिए पूछा है कि नहीं पूछा, पूछेगा ही हर हाल में। इस क्वेश्चन में चेक मार देंगे, इसका सही जवाब होगा। इस चैप्टर का लगभग थ्योरी समाप्त है, एक लास्ट बात है बस दो मिनट का, उसको हम खत्म कर देते हैं। चेंज करूं? इस बात को तुम नोट करके लिख लो तो सब साथ साथ लिखो तो। kb का मान निकालने का ना एक डायरेक्ट फॉर्मूला होता है, सुनिएगा। kb अभी बताए थे ना जल के लिए 0.52 होता है। kb का मान निकालने का एक डायरेक्ट फॉर्मूला फिजिक्स में आपको पढ़ना है। ये फॉर्मूला होता है R T square by thousand L V. इस फॉर्मूला को याद रखिएगा, एक आध गो न्यूमेरिकल में इसका जरूरत पड़ेगा। इसमें कौन क्या है ये हम सिर्फ आपको बता देते हैं। यहाँ देखो, ये भी तो समझ रहे हो, मोलल उन्नयन स्थिरांक। ये आर जो है ना, ये आर गैस कांस्टेंट है, इसका वैल्यू या तो कैलोरी में रहेगा तो ये होगा टू कैलोरी पर मोल पर केल्विन, याद कीजिए पीछे गैसियस स्टेट में बताया गया था ये। या फिर आर का मान होगा आठ दशमलव तीन एक जूल पर मोल पर केल्विन। देख लेंगे इनर, जिस, जिस इनर, जिस एलवी है ना, ये हीट ऑफ वेपोराइजेशन है, ये एनर्जी जिस यूनिट में रहेगा आर का मान उसी हिसाब से रखेंगे। एलवी यदि कैलोरी में रहेगा तो आर का मान दो रखेंगे, वो यदि जूल में रहेगा तो आर का मान तीन दस, आठ दशमलव तीन एक रखेंगे। ये जो टी देख रहे हैं ये है boiling point of, boiling point of pure solvent. क्या है ये? Boiling point of pure solvent in kelvin unit.
ये जो टी है टेम्परेचर है, लेकिन नॉर्मल टेम्परेचर नहीं है। ये कौन सा टेम्परेचर है? बॉइलिंग टेम्परेचर है। किसका? प्योर सॉल्वेंट का। बशर्ते कि इस फॉर्मूला में वो किस यूनिट में होना चाहिए? केल्विन में, क्योंकि आर का मान हमेशा केल्विन में रहता है। और ये जो एल भी आप देख रहे हैं, इतना इंग्लिश में चलेगा ना, इसमें कोई दिक्कत नहीं है ना? एल को बोलते हैं प्रति ग्राम वाष्पीकरण की ऊष्मा, प्रति ग्राम वाष्पीकरण की। अब ये क्या है, अब आप इसको समझिए। अच्छा, प्रति ग्राम वाष्पीकरण की ऊष्मा रहेगी ये या तो कैलोरी में देगा नहीं तो जूल में देगा। कैलोरी में देगा तो आर का मान दो रखना इक्वेशन में, जूल में देगा तो आर का मान आठ दशमलव तीन एक रखेंगे। अब बताइए, किसी भी शुद्ध विलायक के लिए एल वी का मान दे दे, आर का मान दे दे, टी का मान दे दे, तो इसको गुना भाग करके क्या kb का मान डायरेक्ट नहीं निकाला जा सकता है? तो ये एक रेडीमेड फॉर्मूला है kb को निकालने का। अब थोड़ा एल वी को समझिए, एल वी क्या है। जैसे मान लीजिए, सुनिएगा इधर, जैसे हमारे पास एक ग्राम पानी है, मान लीजिए मात्र एक ग्राम पानी है, हम चाहते हैं कि उस पानी को वाष्प बना के उड़ा दें, तो उसमें कुछ हीट देना पड़ेगा ना। तो हीट जिस जितना अमाउंट में आप हीट देकर एक ग्राम लिक्विड को वे-, वेपर में कन्वर्ट कर दिए, वही उष्मा क्या कहलाता है? एलवी। अच्छा ये बताइए, chemistry में ग्राम में तो काम चलेगा नहीं, तो किसमें बदलना पड़ेगा? मोल में। इस फॉर्मूला का यूज होता है फिजिक्स में। अब इसी फॉर्मूला को हम बदल देंगे chemistry में। कैसे chemistry में बदलेंगे? इस प्रति ग्राम को खाली बना देंगे प्रति मोल, और प्रति मोल में बनाने के लिए कुछ नहीं करना है, मॉलिक्यूलर वेट से भाग दे देना है, क्योंकि ग्राम में मॉलिक्यूलर वेट से भाग देते हैं तो किसमें बदल जाता है? मोल में। यहाँ जैसे हम मॉलिक्यूलर वेट से भाग देंगे, मॉलिक्यूलर वेट ऊपर में जाके गुना में बदल जाएगा। और एल वी को chemistry में डेल्टा एच वी पी कहा जाता है, जो अभी हम लिख देंगे आगे। इसको पहले लिख लीजिए। तो इस फॉर्मूला में उसका यूज नहीं, ठीक है, फिजिक्स में उस डायरेक्ट फार्मूला है। और एनसीईआरटी खोल के देखिएगा। आप लोग थोड़ा थोड़ा आदत डालिए बुक खोलने का। बुक में आप, आप यहाँ हम क्या आपको पढ़ा रहे हैं, आप घर जाके देखिए कि बुक में वो सब बात लिखा हुआ है कि नहीं। बुक पढ़ेंगे तो और भी कुछ कुछ एक्स्ट्रा बातें आपको पढ़ने के लिए मिलेगी। कुछ ऐसी बातें हैं जो आपको समझ में नहीं आएगा तो हमसे पूछ समझने के लिए मिलेगी। एक टीचर का औकात नहीं है कि वो एक एक लाइन को आपको डिस्क्राइब कर दे क्लास में इस लेवल पर। यहाँ पर आपको अपने से फिर भी मेहनत करना पड़ेगा। हम कितना भी पढ़ा दें तुमको पढ़ना पड़ेगा। यदि तुम बेहतर करना चाहते हो तो, नहीं करना चाहते हो तो, तो कोई बात ही नहीं है।
इस फॉर्मूला को थोड़ा देख के आइएगा घर से। एनसीईआरटी बुक लिया तुम लोग की नहीं? सब लोग एनसीईआरटी ले लो, दो बुक है, एनसीईआरटी पार्ट वन ले लीजिए, अभी वही चलेगा, अभी तीन चार महीना लगातार वही चलेगा अभी। हो गया लिखा हुआ? अब आप लिख लीजिए इन chemistry. चेंज करें स्लाइड। इसमें और सुन लो नो, दोनों फॉर्मूला में से किसी पर क्वेश्चन पूछा जा सकता है। बाष्पीकरण की उष्मा ग्राम में दिया तो पिछला फॉर्मूला, और बाष्पीकरण की उष्मा मोल में दे दिया तो अभी जो बता रहे हैं उसका यूज करेंगे। kb बराबर, वहां पर क्या बोले थे, मॉलिक्यूलर वेट से गुना कर देने ऊपर, तो एम इंटू हो जाएगा आर टी स्क्वायर बटे हो जाएगा थाउजेंड, और उस एल वी को यहाँ कहा जाता है delta H V P, delta H V P इसको बोलते हैं, इसको बोलते हैं, इसको पढ़ते हैं हिंदी में प्रतिमोल बाष्पीकरण की उष्मा। वो क्या था? प्रति ग्राम बाष्पीकरण की उष्मा। ये क्या है? प्रति मोल बाष्पीकरण की उष्मा। बस इतने अंतर है, बाद बाकी जो पीछे था वही यहाँ है। सिर्फ एम को थोड़ा देख लें, एम क्या है इसका? मॉलिक्यूलर वेट ऑफ सॉल्यूट या सॉल्वेंट। kb का मान तो सॉल्वेंट के लिए निकलता है, ये सॉल्वेंट है। और डेल्टा एच वी पी क्या है? प्रति मोल बाष्पीकरण की उष्मा। बुक में देखोगे तो हो सकता है तुमको लिखा हुआ मिले प्रति मोल बाष्पीकरण की इंथैल्पी, दोनों सेम चीज है, घबराइएगा नहीं। प्रति मोल बाष्पीकरण की थ्योरी समाप्त हुआ। असाइनमेंट का आपको कहाँ तक क्वेश्चन डिस्कस हुआ है? बासठ तक। आप क्वेश्चन नंबर तिरसठ चौसठ देखिए तो एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट का क्वेश्चन है। एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट में देखिए दो ही क्वेश्चन है क्या, तिरसठ और चौसठ? तीन को है, देखिए तो क्या क्या है। हाँ ठीक है, तीनों बना लीजिए, पैंसठ भी है, ये तीनों क्वेश्चन कल बना के लाइएगा। और सुनो इधर हमारी तरफ देखो, क्वेश्चन बनाओगे तो बनेगा, नहीं बनाओगे तो नहीं बनेगा। कभी कभी बनाने पर भी नहीं बनता है तो कम से कम तुम्हारा प्रयास होना चाहिए। कल जब पूछेंगे ना कि कौन कौन आदमी बनाए हो, दो और तीन गो का हाथ खड़ा हुआ, तब एक तरफ से बाकी को पिटाई लग जाएगा। इसलिए प्रयास करना सब आदमी क्वेश्चन बनाए बनाने का, बन जाए तो अच्छा है, नहीं बना तो और अच्छा, सीख लेंगे कुछ। आइए कल।